हलो नमस्कार दोस्तो आज का हमारा टोपिक है विंडो 11 के लिए एप परमिशन कैसे मैनेज करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गया यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें चलिए शुरू करते है आपको क्या करना यहां पर स्टार्ट पर राइट क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा इसके बाद आपको क्या करना यहां पर सेटिंग दिख जाएगा इसके ओपर आपको क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा अब आपको यहां पर सेट करना चाहते हैं तो यहां से क्लिक करके आप आपको करना है तो यहां से आप का कंट्रोल कर सकते हैं वैसे ही मालिजे यदि आप कैमरा के लिए करना चाहते हैं या किसी और चीज के लिए करना चाहते हैं मैक्रोफॉन के लिए करना चाहते हैं वैस के लिए करना चाहते हैं जिस भी app permission को set करना चाहते हैं, उसके ओपर आपको click कर लेना है, click करने के बाद यहां से आप on off कर सकते हैं, कौन सा app के लिए आपको permission करना है, तो यहां से आप on off कर सकते हैं, यहां से भी आप control कर सकते हैं, यहां से भी आप control कर सकते हैं, यहां तो दूसरा तरीका यह है कि जाने के बाद आपको यहाँ पर एप और फीचर दिख जाएगा इसके उपर आपको किलिक करने हैं किलिक करने के बाद यह विंडो ओपन हो जाएगा अब आपको क्या करने हैं उस एप को यहाँ से सर्च करना चाहते हैं उसको परमिशन देना चाहते हैं इस तरह से सर्च कर ल लाइक करे शेयर करे थैंक यू